हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे यूट्यूब चैनल पे। तो दोस्तों आज हम बात करेंगे एक्सेल के अंदर lower function, upper function and then proper function की। तो ये तीनों फंक्शंस के बारे में आज हम जानेंगे कि इसका उपयोग कहाँ किया जाता है और इसका सिंटेक्स क्या है। तो सबसे पहले दोस्तों आप देख सकते हैं मेरी स्क्रीन पे मैंने एक टेबल बना रखा है। इस टेबल में मैंने पहले से ही नाम डाल रखा है नेम कॉलम में। अब अगर आप नाम अगर आप क्लोजली देखोगे तो आप देखोगे कि इनका जो फॉर्मेट फॉर्मेट है वो काफ़ी अजीबोगरीब फॉर्मेट है। कुछ लेटर्स जो हैं वो Upper केस में हैं, कुछ लेटर्स हमारी lower केस में हैं और ये कोई स्टैंडर्ड फॉर्मेट नहीं है। तो सबसे पहले दोस्तों अगर ऐसा हमारे पास डेटा आता है, ऐसे अगर हमारे पास नाम या और भी कोई फील्ड आता है जहाँ पे ये proper तरीके से चीज़ें हैं नहीं, तो हम उसको कैसे lower केस या Upper केस या proper फॉर्मेट में ब्रेक कर सकते हैं या proper फॉर्मेट में चेंज कर सकते हैं। तो उसके लिए सबसे पहले lower की हम बात कर लें तो lower केस के लिए यूज होता है फंक्शन lower. सिंपल हम इसमें पैरामीटर में नेम दे देंगे तो आप देखोगे कि ये सारे नेम्स lower केस में आ गए। अच्छा, Upper केस के लिए जो फंक्शन यूज होता है वो फंक्शन यूज होता है Upper, और इसमें भी जो पैरामीटर होता है वो एक ही पैरामीटर होगा। स्ट्रिंग को हम दे देंगे नेम को, तो आप देखोगे कि सारे नाम यहाँ पे Upper केस केस में आ गए। अच्छा, जो मोस्ट यूजफुल और मोस्ट हेल्पफुल और मोस्ट यूज्ड जो फंक्शन है वो है proper फंक्शन। proper फंक्शन क्या करता है दोस्तों, अगर हम proper फंक्शन में ये स्ट्रिंग को दे दें, नाम को दे दें, तो आप देखोगे कि ये नाम को एक स्टैंडर्ड, जो हर जगह स्टैंडर्ड फॉर्मेट यूज होता है टेक्स्ट के लिए, उस फॉर्मेट में ब्रेक कर देगा। तो अब हमारे पास जो नाम है वो proper तरीके से कॉलम ई में आ गए हैं। तो ये ऐसे करके हम lower, upper and proper functions का यूज करते हैं एक्सेल में। आई होप दोस्तों आप लोगों को वीडियो पसंद आई होगी। Thank you so much for watching this video.